डियर स्टूडेंट नमस्कार इस वीडियो में हम आपके लिए चैनल साइंस के कुछ महत्पूर पुर्शन लेकर क्या हैं जो प्रतियोगी परिच्छाओं में बहुत ज्यादा पुछे जाते हैं यह पुर्शन आपके लिए प्रतियोगी परिच्छाओं में लाबदायक हो सकते हैं आएए पहले प्रसन की ओर चलते हैं पहला प्रसन है जिस सम्विष्टन प्रतियोगी की करण हरित क्रांति आई उसके मुख्य अंग थे आप्शन ए है जन सक्ति यांत्रिक करण और बिद्दुत आप्शन बी फैसल प्रतिमान में परिवर्तन और धोगी की करण और रासायनी कुरवरक और आप्शन सी सिचाई जयाव रासायनी कुरवरक और अधिकुत पादन करने वाले बीजों की किस्में तो इन चारों आप्शनों में आप्शन सी सिचाई जयाव रासायनी कुरवरक और अधिक उत्पादन करने वाले बीजों की किस्में तो यह जो मुख्य अंग है इनके द्वारा ही शंबेश्टन प्रत्यों की करण हरिट्रां दिया थी आइए अगला प्रस्ण देखते हैं क्या है अगला प्रस्ण आपकी स्क्रीन पर है अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेश्ट करें तो आइए दूसरा प्रस्ण देखते हैं तामर की डिस्क में ध्रक्राइं Fukैने खैंद क्लिफिस्थ गरंदिया जाए तो चैन का आगर क्या होगा झेंद में क्या Competition Aि ए बढ़ता है option B घट जाएगा option C उतना ही रहेगा फिर फिर बढ़ता है इसका आणसर क्या होगा इसका आंशर होगा कि आ कार घट जाएगा अर्था ओप्षन पी यह होगा बहुत सही होगा इसके बाद चलते हें अगले प्रशन पर अगला प्रस्ण है रेडियो एक्टिविता की परिऎटना की खोज की थी तो रेडियो एक्टिवता की परगटना की कोई किसने की ओप्सन ए मैडम क्यूरी ने ओप्सन बी जे जे थामसन ने ओप्सन सी रोएंट जेन ने और ओप्सन डी है बेकेरल ने इन चारों ओप्सनों में कौन सा ओप्सन सही होगा इसमें जो option D है बेकेरल है ये option इसमें सही होगा इसके बाद अगले प्रस्ट की और चलते हैं अगला प्रश्ण हमारा है कि आध्धोगिक बहिसराउद्वरा किये जाने वाले जल प्रदोसर्ण को रोकने के लिए निम्न लिखित में सिक काउन से अपत्रण को उप्योगी पाया गया है तो इनके भी चार option है इसमें चार option हो में हम देखेंगे पहला option है पार्थ है पॉन्थ है नियम और पी option है हाथी खास सी है जल कुम्भी और डी है इनमें से कोई नहीं इसका answer जो होगा वा होगा जल कुम्भी अर्थात option सी सही होगा अगले question पे एम पर लाए है अगला question है हमारा निम्न लिखित में से कौन सी गयस को चितम उसमी अमान रखती है तो इसमें उसमी मान रखने वारी जो गयस है वो कौन सी तो फर्ष्ट है प्रक्रतिक गयस और सेकेंड ऑप्शन है फाफंगार गयस फर्ड ऑप्शन है कोईला गयस और फोर्थ ऑप्शन है इंडिया इन गयस इन चारो ऑप्शनों में प्रक्रतिक गयस जो वह सबसे क्वेशन नमबर नेक्स्ट जो है वह हमारा इन्सेट टू थी कहां से प्रमोचित किया लिया तो फ़र्षट ऑप्षन इसका है बैका नूर और सेकेंड ऑप्षन है कौरू फ़र्ड ऑप्षन है स्री हरकोटा अब फौर्थ ऑप्षन है चांदी पूर तो इन चारों प्रमोचित हुआ है इसका आंसर जो होगा फोकत कोरुप और फ़र पी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा इसके नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं नीचे दिये गए इनन में से इसमें सरवाधिक उसमी मान है फ़र्ट ओप्षन कोग सेकेंड ओप्षन है पत्थर का कोईला और फ़र्ड ओप्षन है लकडी फ़र्थ ओप्षन है फ्राकरतिक गैस इन चारों आप्षनों में जो हमारा ओप्षन है डी वाला अर्थात प्राकरतिक गैस प्राक्ति गैस होता है इसका सबसे ज़्यादा उसमी मान होता है D option इसमें correct होगा Next question है सागर में बहते हिम खंड के द्रब्यमान के कुल तस भागों में कितना जल तल के उपर होगा First option है एक भाग Second option है दो भाग Third option है चार भाग सागर में जो हिम खंड बहते हैं उनके द्रब्यमान के कुल तस भागों में कितना जल तल के उपर होता है इसमें एक भाग जो जल होगा वो तल के उपर होगा अर्थात इसमें एक option सही होगा Next question है चंद्रमा पर क्या नहीं होने के कारण वहां किसी प्रकार का जीवन नहीं है तो यहां पर option जो दिये गए है nitrogen, गंधक, oxygen, जल तो हम कोई पता है कि किसके बिना हमारा जीवन संभव नहीं है तो इसमें जल जल जो है चंद्रमा पर नहीं उपस्तित होता है इसलिए वहां पर जीवन संभव नहीं है option जीवन सही होगा next question पर आते है next question है नाभी की reactor में इन में से कौन सा इनन काम करता है है कोईला, second है uranium, third है radium और fourth है diesel इस चारों option में option B, अर्था की uranium नाभी की reactor में काम करता है इसमें option B, correct होगा option B है uranium नमस्कार, मिलते हैं गले वीडियो में धन्यवाद